हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है समिक्ष इंस्ट्यूट चैनल पर हम आपके लिए ले करके हैं कई सारे ऐसे इंस्ट्यूशन्स जो कि यू पीएससी पीएससी और अधर कम्पटेटिव एक्जाम की द्रस्टी से बहुत ही मेट पूर्ण है जिसमें हम बावा एटॉम इसके बारे में हम चर्चा कर चुके हैं आज हम राजा रामुद्यंस चेट्रीय पर एड वांस पडयेंगे जिसमें हम पढ़ेंगे introduction और historical background functions and achievements इसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे Appropriation RRC Cat यानि की राजा रामनां Center for Advanced Technology दूसरा हमारा है formation 19 February 1984 को वा था परफस है हमारा nuclear physics headquarters हमारा इंदोर इंडिया में स्तित है parent organization है Department of Atomic Energy और इसके डारेक्टर है RRC Cat के श्री देवाशी दास जो की जून 2019 में बने है यही हम हिंदी में जान लेते हैं एक वर संचित नाम RRC Cat का राजा रामनां Center of Advanced Technology गठन इसका 19 February 1984 में गुआ था ओद देश परमानू बहुत की था मुख्याले इंदोर मर्द बज़िस भारत में स्तित है मूल संगतन बिवाग परमानू उर्जा का है निदेशक और रर्सी कैट के श्री देवाशी दास जो की जून 2019 में बने थे राजा रामनां Center of Advanced Technology is a unit of Department Atomic Energy Government of India engaged यानि की राजा रामनां Center for Advanced Technology भारत सरकार का एक परमानू उर्जा का बिवाग है जिसकी एक काई है हमार अगला पॉइंट है तू एक्सपेंड दा एक्टिबिटीज केरीज आउट दा बावा एक्टोमिक रेजर सेंटर मुंबई इन नॉन नुकलियर फ्रेंटोनियन लाइज एरिया लेजर पर्टिक्लर एक्सलेटर एंड रिलेटेट टेक्नोलोजी यानि की मुंबई के ब इस्तार के लिए किया गया है चलिए दोस्तों हमांगे बढ़ते हैं अब हम इसका हिस्टोर गराउं जान लेते हैं और 19 फरवरी 1984 दे प्रेसेडेंट अफ इंडिया जयान जयल सिंग लेट दा फांडेशन आफ इस्टोन अफ दा सेंटर कंसक्शन्स ओफ लेटीज एंड हाउस बैंस इन में 1984 यानि कि 19 फरवरी 1984 को भारत के राजपती ग्यान जयल सिंग ने केंदर की आधर शिला रखी थी प्रयोग सालों और घरों का निर्माण मई 1984 में तुरू हुआ हमारा अगला पॉइंट है यानि कि जून 1986 में बर्ख मुंबई के बैग्यानिक का पहला बैट राकेड में चलाएगा और बैग्यानिक गतिविद्यों की शुरुआत की गई हमारा अगला पॉइंट है औरिजनली कॉल्ड अगल्ड सेंटर ओफ एडवांस टेक्नोरजी इट वाज री नेमड बाइड इंडियन प्राइम प्राइम निस्टर इन डिसमबर 2005 अज़ा रामनन चेंडर रूप में दिसमबर 2005 में भारतिय बहुतिक बिग्यानिक राजा रामनन के नाम पर रखा अब हम इसके फंक्शन्स जान लेते हैं रिसर्च लेजर पर्टिक्लर एक्सलेटर एंड टेक्नोलजी लेजर कडवक्र और संबंदित प्रद्योगी का अनुसंदान है इन अधिशन टू दे सेंटर ओफ ट्रेनिंग से डॉक्टरल प्रोग्राम्स टू टेक अप्रेसर्च एंड डबलमेंट वर्क इन दा फ्रंटोनियन लाइंस एरिया अपर्टिक्लर एक्सलेटर रेजर राइकोर जीन्या सोपर कंड़ेक्स एंड रिलेटेड हाई टेक्नोलो का आयोचन भी करता है अब हमारे अचीब्बेंट्स क्या है यान कि एक्सलेटर दा सेंटर ओफ इंडोजीनियस डिजाइन डवलप्ट एंड कमीशन टूवा सिंग्रोट्रान रिडियेशन सोर्सेज यान कि इंडस वन इंडस टू सर्विंग एज नेशन फेकलिटी यान कि क इंडर्ण फेरोमेटर ग्रैविटेशनल बेव अब्जरवेट्री यानि कि दली लिगोड प्रोजक्तेटेट इस एन इंटरनेशन कोलाबरेशन ब्ट्विं दलीगो लाइवर्ट्री एंड त्री लीड इंस्टिउशन अप दा लीगो इंडियान कन सॉर्टिम यानि कि का इंस्टिट्यूट का हैं गांदीनगर में हैं दा इंटर यूनिवसिटी ऑफ दा एस्ट्रोनॉमी एंड एस्टोफिस आई यू सी ए यानि कि पूने में यह की यूनिवसिटी इस्टित है और दूसरा एंड राजा रामरन सेंटर ऑफ दा एडवांस टेक्नोलोजी ने थैंक यू